हेलो फ्रेंट्स मैं आलो कराना आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल पहाडी भाईकर में सो यार यह है Q&A वीडियो आपने जो भी क्वेशन पूछे मुझे मैं उनके जवाब देने वाला हूँ और इस साल का लास्ट वीडियो है जिसमें कि मैं आपसे इंट्रेक्शन कर पा रहा हूँ तो जो पहला क्वेशन है मुझे काफी जादा पूछा जाता कि भाई आप कौन सा कैमरा यूज करते हो अपनी मोटो ब्लॉग के लिए और किस चीज से रिकॉर्ड करते हो नॉर्मल ब्लॉग के लिए तो भाई मैं यूज करता हूँ एस जे कैम का एस जे सेवन इस्टार जो कि मैंने बैंगूट से पर्चिस किया था दसजार रुड़्य में करीब 10,300 कुछ ऐसे का था और पंधरस अरर्प्य का माईक मैंने अलग से लिया था अमेजन से लिया था माईक मैंने उसका और जो मोटो ब्लॉगिंग सेटप है उसके बारे में भी काफी क्वेशन पूछेंगे की कि MOTO BLOGGING SETUP कैसा जो आपकी BIEKE का एंगल है हो काफी सही तरीके से आता है तो वो भी आपको दिखा देता हूँ तो यह है मेरा MOTO BLOGGING SETUP एक हलमेट 10200 रुभिय का हलमेट है और इसके सथ मिलाग है यह वह माउंट लगा रिगता है जिरिवीR हो जाता है ये वाला माउंट और इस पर एक दोउए 2 lechnya यो इसका अग्ल dirt की लगने करन सब्सक्राइब तो यह अपना मॉटा कॉलगी पुर डिखाए देता है और इसके अंदर मैंने माइक लगा रखा है यहां इसके अंदर रखा हुआ इस पैट के अंदर और नीचे से मैंने यह लगा रखा है यह प्लास्टिक की टेपिंग करी हुए है जिससे कि यहां से हवा अंदर नहीं गुस्ती और आवाज आपको काफी क्लियर सुनाई देती है तो इसका वायर हो गया, अभी मैंने कैमरे से सूट कर रहा हूँ, तो यही है बस यह देखिए, आप भी कर सकते हैं अगर आपके मोटो ब्लोग में विंड नॉइस ज्यादा आ रही है, और अगला क्वेसंग जो मुझे से काभी ज्यादा पुछा दा कि भाई, एटिंग सॉप मैंने लेप्टोप में एइटिंग स्टार डिकरी तो लेप्टोप में मैं यूज करता हूँ, फिल्मोरा, वंडर्सेयर का फिल्मोरा, तो पहला क्वेसंग है, आई कपिल सिंग का, यह है मत्यपरदेश से यह पूछते हैं कि मोबाईल से इतना अच्छा कंटेंट कैसे बना है, जरूर नहीं कि आपके पास महंगा कैमरा हो, महंगा DSLR हो, तो मोबाईल से अच्छी व्यूडियो बनाने के टिप चीए हैं कि व्यूडियो देखते जाओ, जो मतलब जो ओरनर के यूट्यूबर हैं, इंडिया में भी काभी यूट्यूबर बता देते हैं, टिप्स ट्र व्यूडियो तो आज के लग बगार पॉन में आई जाती है, तो मोबाईल पॉन से बन सकते हैं, उसको बस आप उसकी लास्ट लिमिट तक ले जा होई, जिस दिन तो उस दिन देखना आपका कंटेंट बहुत ही अच्छा होगा, और अगला पैसन है, वो पूछते हैं, क्रे क्या बोलते हैं, उसको इस्टमेट अर्निंग होते हैं, तो लगवग यह समझ लीजिए कि इंटरनेट का कर्चा कितना होता है, पर दे का, उतना निकाल जाता है, बस उससे ज्यादा कुछ नहीं कमाता मैं यूट्यूब से, दो साल होने वादे हैं, अभी बस उतना भी नही होती है, अगला क्वेसन है, नीरज मंडियाल जी का, यह पूछते हैं कि लॉंग राइट के लिए बेस्ट बाइक, तो भाई लॉंग राइट के लिए ऐसे जरूरी नहीं कि कोई भी बाइक जो मतलब जैसे हिमालेन है, या जो बड़ी बाइक हैं, डॉमिनार है, तो यही ब बाइक चलेगी, बस आपको डेस्टिनिशन का पता होना जाएगी, मुझे जाना का है, तो कहीं भी बाइक चलेगी, ऐसे कुछ नहीं है कि कोई फिक्स बाइक के हावे यही लॉंग राइट के लिए बनी हुई है, तो आप तो स्कूटी भी ले जा सकते हैं, वो लक्ष बाइक से भी आप कापी अच्छी अच्छी लॉंग राइट कर सकते हो, और अगला क्वेशन है, उत्रा खंडी राइडर साधी कब करोगे, तो भाइ साधी करोंगा, जब आपकी साधी होगी, उसके दो-तीन साल बाद तो मैं भी कर लूँगा, पहले आप ब्योग कर लो, फ अगला क्वेशन है, और अगला क्वेशन है, पंकच कुमार 95 का, भाइ इतनी लेट क्यों डालते हो व्लोग, तो सौरी भाइ, पहले तो व्लोग अगर लेट आते हूँ, तो बहुत वीजी जिन्दगी आयार की मतलब काम के साथ-साथ वीडियोस बनाना बहुत टाप होता है, फिर एरिटिंग में काफी टाइम लग जाता है, तो लेट हो जाते है तो बस ऐसे ही प्यार और सपोर्ट बनाए रखें, वीडियो तो आती रहेंगी, और अगला क्वेशन है, ओमित पमार जी का भाई क्या बाई गौरी खुन तक जा सकती है या सोन परियाग में ही खड़ी करनी होगी, तो भाई गौरी खुन तक तो गाड़ी जाने नहीं देत सोन परियाग में जो में पार्किंग है, वो सोन परियाग में ही है, वहाँ पे आपको पलिस वाले रोक लेंगे और बोलेंगे कि पार्किंग में गाड़ी लगाओ, और उसके बाद आगे वहाँ से आपको लोकल जो जीप रहती है, जो गाड़िया रहती है, टैक्सी रहती ह जिसका की किराया है 20 रुपिये, 20 रुपिय किराया है, तो सही भी है, वहां सुन प्राइक में आपकी गारी सेफ रहेगी, गौरिकुल तक मैंने देखी तो थी कुछ गारियां गई तो थी, साइद हो सकते हैं वो लोकल गारियां हो, और अगला क्वेसान है पहारी पैंथर्स, भाई एक बात थी, आप केमरे की बैटरी कैसे मैनेज करते हो, कोडी राइडिंग में, कि उसकी बैटरी तो बहुत कम चलती है, प्लीज बताना, तो भाई आपका यी कमेंट आया था, कि जो लेंसडाउन वाली वीडियो थी, तो मैं यह बताना चाहूंगा कि लेंसडाउन आपके लीडियो के टाइम पर मैंने काफी कुछ सूट कहाता, इतना यादा सूट हो गया था, कि मतलब वीडियो थी, एडिंग कहने में काफी टाइम लग गया था, तो इसमें बात दिया कि मेरे पास था, दसजार एमेस का पावर बैंक, तो मैंने उसको यूज कहाता, लगाओ मज़ा आएगा दिल से कह रहा हूं बाकी आपकी मर्जी तो भाई ये तो मैं भी चाहता हूं कि अपनी वीडियो में गड़वाली टून लगाओं खासकर जो मैंने पहार के व्लोग बनाई थे पहारी व्लोग अपने घर के तो मैंने कापी कुछ देखा यार कि अगर म मैंने उनको ऐसे ही नॉर्मल जो बैग्राउंड एंसेस मुजिक होते हैं उनको यूज गया तो थोड़ा वही रहता है यार कॉपी राइट का डर रहता क्रेटर उतनी महनद करता है और लास्ट मैं कॉपी राइट आ गया तो जो उसकी पूरी अर्निंग है वो उसको चले ज अगला क्वेशन है नावमबर फष्ट वीक में इस नुँचे अंग करता तुमनाथ वाली वीडियो पे इनका कमेंड आया है तो मेरे भाई नौबर फष्ट वीक में तो नहीं मिलेगा लेकिन आजकल दिसंबर और जनवरी में पूराइस्ट से बराबड़ा है पूरा प्रिवी आ सकते हो लेकिन अगर आपको स्नोब हॉल होते हुए देखना है तो उसके लिए आपको वहां किसी लोकल से बात करनी पड़ेगी जो आपको बताए कि हाँ आज कर यहां स्नोब हॉल हो रहा है या मौसम खराब होने वाल है तो आप आईए और लाइफ स्नोब हॉल का है मेरी इतना कि सिर्फ जो मेरे नेट का खर्चा निकल सके अभी तक जिस दिन पहली अर्निंग आएगी पहली जो इंकम होगी वह आएगी यूटुब से मैं आपको बता दूआ कितनी आई है अगला क्वेसन है सुपुमार सरकार जी का मैं तो जा नी सकता लेकिन भाई आप लोगों को कनेक्ट कर पा रहा हूं उस जगों से जहां मैं जाता हूं अपनी वीडियो के थ्रू और अगला क्वेसन है संजीव कुमार जी का ये पूछते हैं भाई हरिद्वार से चोपता कैसे आए और वहां रहने के क्या इंतजाम है होटल है कि नहीं प्लीज टैल में मु रास्ता लगती हैं और उक्मार पOnly करेजी है अगळी बूप करके ले जा सकते हो यहां अगर कोई दूसरा याथरी ना कि whamda कोई घजा रहा है कि वहांसे को जा रहा हो तो से कोई जा Boss candidate और मैं चले जाओंगा आँ के साथ तो ऐसे बात करके आराम से आप चोपता दुमनात हो सकते हो और होटल तो उखीमट में भी हैं और उखीमट थोड़ा आगे चोपता वाली रोल पे भी हैं कापी होटल तो आपको होटल की भी कोई दिक्कत नहीं होने वाली है और अगला क्वेशन है वो है नवीन कुमार नदी की गोटू तो Sorry अगर आपका नाम गलत भूल्ला हूँ मैं तो ये कुल पेच इनण इंग्लिस पढ़ लेता हूं बस बोल दी नहीं आती है उसी की प्रैक्टिस करनी है 2020 में आयोग कि मैं इस पर पर काफी काम करने वाना हूं कि अपनी इंग्लिस को इंप्रूब करों पहाड में यह बता है कि पहाड का जो पढ़ाई है वो पूरी हिंदी मीडियम में होती है अब यहां की स कोसिस करूंगा और अगला क्वेशन है सुनील कुमार जी का यह पूछते हैं भाई पहाडों में पलसर बढ़िया चलती है क्या तो हां मेरे भाई पलसर पहाडों में काफी अच्छी चलती है पलसर 150 है मेरे पास और मुझे आज तक कोई ऐसी दिक्कत नहीं कि पहाडों में नचड़ पाई हो कहीं और मुझे लगता कि पलसर जो 150 है वो काफी अच्छी बाइक है माइलेज भी उससा सही है और पिकप भी काफी सही है पहाडों के हिसाब से बहुत ही बढ़िया पिकप है न तो ज्यादा पावर है और नहीं ज्यादा कम है सही मतलब बीज की पावर है आप मतलब काफी अच्छे से उसको राइड कर सकते हो पहाड़ों में और अगला प्रेसन है आसिस ब्लॉक्स डेली का यह पूछते है एक्टरनल माइक कौन सा यूज करते हो तो भाई एक्टरनल माइक मैं जब इस कौन से ब्लॉक करता हूं तो इस पर कोई भी माइक मैं नह जाता हूं इसका जो मारे कहां अब आका उसके से रिकॉर्ड होती है और जिस केमरे से अभी सूट कर रहा हूं इस एक्टरनल माइक होता है तो वह मैंने हमेजों से पर्चेस किया था वापको अमेजों पर कहीं भी मिल जाएगा तो वहीं मारेक यूज करता हूं कोई ज़्य ही काफी है अगला जो question या suggestion या कुछ इन्होंने अपने दिल की बात कहिए है सौरा ब्रोथान जी हैं यह बोलते हैं कि सब कर दिन पर गडवाली मा खोई निक कर दो इले अब गडवाई मा भी करियां तुम ब्लोगिंग स्वाधेगी बीडियो मते बहुत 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 धन्यावाद मेरा रेजी स्वारा ब्रोथान जी यह जो कि गडवाई मा या सनी कोदुमी ब्लोग की गडवाई सब उच अब भी कर दो दो आप लुगा चले लिपार तेमानी चले ना कि शिल्वा बलाला तो समाझे नियुंग नियुक्ण नियुक्त निमेग वीडियो त्यत्तव लेमी जाला निगों समीन्कान यह लो मनने एक्स्परिमेंट लाई का नहां यह यो ब्लोग बढ़ाई रखेगी यूटूब पर यूटूब पर बढ़या रहे चैनल लगड़ी यूगा कमेंट पर तीन लाइक निचेनल है लोग तो बहुत-बहुत धन्यवाद वीडियो जो पनाता है और अगला क्वेशन है किर्केट 360 भाई 150 को कितनी देर तक लगाता चला सकते हैं ताकि भाई का हिंदन ओवर हीटिंग ना हो तो भाई ओवर हीट होगा तो आपको अन्दाजा लग जाएगा कि भाई कि मतलब पिक अपनी फकड़ेगी मेरे साथ हो चुका है एक बाद क्योंकि मैंने पीछे से दो आदमी बिठा रखे ते और चड़ाई पर जा रहा था बलकि यहां से पॉड़ी है फिर उसके बार लगता कि गारी में पावर काम हो रही है तो मैंने इंजन पर हार लगा तो बहुत ही गराम हो रखा था ओवर हीट का ऐसा है कि अगर गारी आपकी सही स्पीड पे चल लिए साट सतर हैसी नॉर्मल स्पीड पे तो आप सो डेट सो किलमेटर तक तो आराम से चला सकता है लेकिन उसके बाद आपको भी देखना पड़ेगा कि आप गारी का इंदन ऑवर इट न हो क्योंकि पलसर में तो कहें पर कोई मीटर दिया ने रहता कि ओवर हीट का कोई साइन कुछ न κάν कुछ नहीं दिया रहता तो उसको आपको अपने हिसाब से देखना यही तो दो मेंन चीजें हैं जिससे लोग अट्रेक्ट होते हैं आपकी वीडियो की तरफ इनका कमेंट आया था चंदरबदनी वाली वीडियो के मैंने एक वहां की इंपॉर्मेशन देखती एक सोट वीडियो में तो फैल तो बहुत बहुत थैंक्यू आपने मेरी वीडियो और मैं जरूर अपनी वॉइस क्वालिटी और सिनेमेटोग्राफी में इंक्रूमेंट करूंगा क्योंकि मुझे भी लगता है काफी कुछ चीज़ें अभी सीखनी बाके हैं तो आपके सजेसन के लिए बहुत बहुत थैंक्यू और अगला प्रेसन है मोहित नैनवाल जी का अगला क्वाल जी का भाई गाडवाली में किले नी बोल ते तुम बहँजी में गडवाली में ये ले नी बोल दो कि गडवाली सब्सक्राइब कर दो कर दो कर दो कर दो अगला क्वेशन है और अगला क्वेशन है आर पीजी क्लब आर एंट है रहा थी तो इनका क्वेशन है कि तुम्हारा वट्सेप नम्मर दो भाई जी नाइस वीडियो तो मेरा वट्सेप नम्मर लिख लिजे आप भी 8191025673 यहां स्क्रीन पर आ रहा होगा तो यह सिर्फ वट्सेप नम्मर है इस पर कॉल नहीं होगी और सिर्फ वट्सेप पला है और यह नमर कभी भ मैसेज कर सकते हैं या मेरे से कुछ बात हैं कर सकते हैं जो भी है और अगला क्वेशन है भंडारी वीरवल जी का बैजी ग्वाल्दन थराली की तरब भी जाओ कभी उदर की खुबशूरती को भी दिखाओ अपनी वीडियो में तो बैजी मैं कोसिस करूँगा कि पूरा उत जब भी मौका मिलेगा तो मैं पूरा उत्राकंड एक्सप्लोर करने के लिए निकल बड़ूँगा और उसके बाद इंडिया उसके बाद आपका सपोर्ट रहा तो पूरा वर्ल्ड भी गूरूम रहेंगे तो ऐसे प्यार और सपोर्ट बनाए रखें जरूर आएंगे ग्व तो हो नहीं सकता अगर आप सच्चे दिल से और मेहनत करके वीडियो बनाओगे और कापी टाइम दोगे यूट्यूब को तो एक ना एक दिन आप यूट्यूब के सक्सेस कर जाओगे और एक चीज़ बताना चाहूंगा कि इसको फुल टाइम कभी भी मतनेना इस्टार्टि सक्सेस होने से आपको कोई नहीं रोग सकता यूट्यूब पे लेकिन पहले थोड़ा टाइम तो लगे गई तो इस्टार्ट कर दीजिए सोचना क्या है मैंने भाई इस्टार्ट कर दीजिए इसमें कोई दिक्कत वाले बात मीं है और अगला क्वेसन है वो है नमस्ते लोग चल पाएंगे आपका बोलने का तरीका सही होना चाहिए कम बोलें और लोगों को अच्छे से समझ आ जाए जो आप उनको बताना चाहते हो तो और गैजेट की बात कि आपने गैजेट ज़रूली नहीं आपके पास महंगा कैमरा हो उससे कुछ नहीं होता मेरे बाई ए इसमें यह कैमरा होना चाहिए और इससे भी आप काफी अच्छे अच्छे वीडियो बना सकते हो तो और अगला बुला इनों है एडिंग मेरे बाई सबसे इंपोर्टेंट है एडिंग आप जतनी अच्छी करोगे लोगों को वीडियो देखने में उतना अच्छा मजा आए या एडिंग की काफी टिप्स और टिक हैं जो यूट्यूब पर काफी क्रेटर बताते रहते हैं उनको देखिए और देखिए कि मोबाईल पॉन से भी कितनी अच्छे अच्छी वीडियो बन सकती है और अगला क्वैसन है वो पंकच कुमार 95 इनका ही है भाई आपके यहां स्नोबबाते हैं क्या तो भाई मेरे घर मैं स्नोबन लाष्ट हवा था 2005 में करिब तो उसके स्नोबबाई भोगने थोड़ा ऊपर तक हाती है들을मीटर 11 km और उस से नीचए नहांसे नहीं आती है तो यह चीज अच्छी है हमको पर आप देखने को मिल जाती है और अगला क्वेशन है कूल पहारी ब्लॉगिंग के लिए कौन सा कैमरा यूज़ करते हो तो मेरे भाई ब्लॉगिंग के लिए मैं ये फॉन यूज़ करता हूं डेडमी नोद 6 प्रो इससे भी ऐसे ब्लॉग कर देता हूं और जिस कैमरे से आप अभी मेरी वीडियो देख रहे हैं ये मैंने केदानाथ वाली वीडियो केदानाथ वाली जो व्लॉगिंग थी उसमें पूरा यूज़ क्या था और इस पर एक सेल्पी स्टिक लगाए थी जो मैंने के रास्ते में पाई थी उपर जाते टा चाह newborn मोटिव आप साहरी कंदगर किसे रह Васकता है मोटिव तो यह रोकिशरे मोटिवरेट करना तो तो अलग चीज है लेकिन मोटिवेट कैसे हो सकता है अपना सब्स gy Miami एक सम्म्ना अगाना यहीं हाए तो मतलब होता ही है कि यूटूब पर इतनी हमेंन यहनद कर रहा क्यों लोगों को अच्छी चीनिया दिखाईए तो यूटूब आपको आपकी वीडियो को आगया आगी सजेश्ट करेगा अच्छी वीडियो होगी तो आपकी वीडियो ग्रोजरूर करेगा और आपका चैनल काफी अच्छा चलेगा तो इसमें एक्जांपल देने की अगर आप रिगुलर हैं यूटूब पे तो आपको सक्सेस होने से कोई नहीं जोग सकता है और मेरे को भी काफी टाइम बीच में लगा कि बस यार ये यूटूब छोड़ों बंद कर दो लेकिन मेरे साथ कुछ न कुछ ऐससे होता रहा कि मतलब मैं यूटूब बंद नहीं करवा यह क्यों मैं मतलब इस साल के स्टाइ्टिंग में मैंने दवी इलयनाना सब्रू किया था मैं कहाता है है कि यार अच्छे एंटिंग सीखूंगा वह आफिया तो नहीं इस कीम पेरा बैचा वाया ककी। और साथ ही साथ उसी टाइम जो पांडवास का गीववे था उसे मैंने गिंबल भी जीता तो उसे थोड़ा एक मतलब मेरे को पीछ से मतलब धक्का मिल गया कि हावे तो अच्छा काम कर रहा है तो मैं लगा रहा है यूट्यूब पे वीडियो बनाने पर और उसके तुरंत बा से मतलब कुछ काम हो रहा है तो क्योंना बनाई जाए वीडियो अच्छी तरीके से तो यही सब तीजहें आए वीडियो सुनाते रहो यह मत सूचो कि सस्क्राइबर नहीं आ रहे व्यू नहीं आ रहे वो तो आई जाएंगे अगर आप अच्छा काम करोगे तो तो मेरे भाई वीडियो देखने के लिए ऐसे ही प्यार और सपोर्ट बनाए रखें अपने दोस्तों के आज सेयर करें तो वस यह कहना चाहूंगा और अगला है नितिन सेंबाल क्वेस्टन तो कुछ नहीं है इसी तरो की वीडियो बनाते दो मेरे भाई थैंक्यू मेरे वाई वीडियो देखने के लिए आप मेरे को पता है कि आप बहुत पहले से मेरी वीडियो देखते हो और मेरे को पता है कौन लोग मेरी वीडियो देखते हैं कौन लोग कमेंट करते हैं कौन लोग हमेशा वीडियो को लाइक करते हैं क्योंकि लग जाता है आइडिया कौन लोग तो हाँ वाई मैं ऐसी वीडियो बनाते रहूंगा आयोप 2020 में भी कापी अच्छे अच्छी वीडियो आएंगी आप ऐसे प्यार और सपोर्ट बनाए रखें तो यार यह सब थे इस साल की लाश्ट Q&A के वीडियो आयोप की आपको जो क्वेशन है उनके जवाब कापी अच् इस साल का इसके बाद एक वीडियो बनाया है मैंने वीडियो पूरा तयार है और वो है 2019 का दिवाइंड पूरा जनुवरी से लेके दिसंबर तक कि मैंने जितनी भी वीडियो बनाई उनके बस सौट क्लिप और एक म्यूजिक के साल उनको सिंक्रोनाइज करके बस दो-ती मिन मिलता हूं आपसे अगली नहीं वीडियो में अगले साल इस साल एक वीडियो आएगी अभी लेकिन उसमें मैं आपको दिखूंगा नहीं बस कुरानी यादे होंगी उसमें तो मैं आलोकराना मिलता हूं आपसे अगली नहीं वीडियो में तब तक के लिए राइट से जय हिं जै उत्राकंड और आपको पहले से एडवांस में साल 2020 की बहुत-बहुत सुब काम नाएं और ऐसी प्यार और सपोर्ट बनाई रखें